मद्य प्रदेश का ये फरोसा तब से हैं जब देश में भारत को भाजप को बहुत कम लोग जानते थे आज तो भाजपा दुनिया का सबसे बड़ा राज़रेतिक डल है आज केंद्र में करीब दस साल से भाजपा की सरकार है वो भाजपा सरकार जिसने भारत को विश्व में पांचवें नंबर की आर्थिक शक्ति बना दिया वो भाजपा सरकार जिसने कोरोना की इतने बड़े महाव संकट से उसमें देश को पिछडने नहीं दिया वो भाजपा सरकार जिसके कारकाल में देश ने चंद्रमा पर अपना जंडा गाड़ा आज भारत के गवरों को नई बुलंदी मिली है नई पहचान मिली है और इसमें मद्य प्रदेश का भी बहुत बड़ा योगदान है और इसलिए लोग आज कहते हैं कि एंपी के मन में और मोधी के मन में इसलिए एंपी कर रहा है एक बार फिर एक बार फिर एक बार फिर मेरे परिबार जनो देश हो या फिर हमारा मदब देश कॉंग्रेस के पास सिर्फ जूठी गोषणा को का भॉंपों ही बच गया है मद्द प्रदेश के विकास के लिए फोस रोड में क्या होगा यह कॉंग्रेस को पता तक नहीं है कि इतनी दूर की कॉंग्रेस सोच ही नहीं सकती कॉंग्रेस के नेता फिल्मी है कॉंग्रेस के डायलोग भी फिल्मी है कॉंग्रेस की गोषणाएं भी फिल्मी है और जब किरदार फिल्मी है तब सीनी भी तो फिल्मी ही होगा कि यहां कॉंग्रेस के दो नेताओं के बीच कपड़े फाड़ने की कॉंपडिशन चल रहा है और अभी तो यह फिल्म का ट्रेलर है यह अपने अपने चेलों को बताते हैं कि एक बार अगर मोका मिल गया ना जो उसके बाद वो खुद के तो फाड़ेंगे आपके भी फाड़ेंगे तीन दिसंबर को भाजपा की जीत के बाद यहां कॉंग्रेस की असली पिक्चर दिखेगी कॉंग्रेस की असली सिर्फ फुटबल होगी अभी तो प्रैक्टिस चल रही है साथियों कॉंग्रेस की आपसी लड़ाई में हमें एक बात कभी भी भूलनी नहीं है कि आप याद रखिए यह जो आपस में गुत्थम गुत्ता है ना एक दुसरे के कपड़े फाड़ रहे ना जहां भी उनका मुका मिलाए ना उन्होंने जन्ता के ही कपड़े फाड़ दिये हैं और इसलिए कि इनको अवसर देना यह बहुत बड़ा संकट होता है कि मेरे प्यारे परिवार जुनों कि आप राजस्तान और सतिसगड़ में देखिए पांच साल तक इन्हों ने इन राज्यों का क्या हाल कर दिया है कि कॉंग्रेस मतलब राज्य में हजारों करोड के गोटाले कॉंग्रेस मतलब राज में अपराधियों का बोलबाला कॉंग्रेस मतलब राज में गरीबों से विश्वास का कॉंग्रेस मतलब राज में दलीतों पिछडों आधिवासियों पर अप्तियाचार कॉंग्रेस मतलब राज को बिमार बनाने की गारंटी कॉंग्रेस को ऐसे ही काम उनके चरीत्रे में बन गए उनके स्वभाओं में बन गए उनके खुन का हिस्सा बन गए है आप जानते हैं कि हां के कॉंग्रेस के शिर्फ नेता है आपस में क्यों लड़ रहे हैं कि शीम की कुर्शी के लिए नहीं लेकिन वो उन्हें पता है उनकी दाल यहां गलने वाली नहीं है कि इसलिए वो सीम्स कुर्ची के लिए नहीं लड़ रहे हैं यह जो अंदर गुत्तम गुत्ती चल रही नहीं कपड़ा फाड़ काम चल रहा है ना वो तो दोनों नेता तो अपने अपने बेटों के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं कि आगे किसको मिलेगा कि लड़ाई इस बात की है कि किसका बेटा मद्द्देश कांग्रेस पर कप जा करेगा कांग्रेस जिर्फ परिवारबात का परचम लहरा सकती है मद्ध प्रदेश का पर्चम लहराना कॉंग्रेश के बस की बात नहीं है भाजपा आपके परिवार के वर्तमान आपके बच्चों के भविश्च के लिए काम कर रही है आपका सपना ही मद्ध प्रदेश के मेरे भाईयों बहनों मेरी गारंटी है कि आपका सपना ही मोदी का संकल्प है इसलिए गरीब से गरीब परिवार को समर्थ बनाना बाजपा सरकार का मिशन है इसलिए बाजपा सरकार गरीब की हर चिंता का समाधान कर रही है गरीब की हर छोटी छोटी जरुरत को पूरा कर रही है जैसे गरीब का बहुत बड़ा सपना होता है कि उसके पास अपना पक्का गर हो जब केंदर में कॉंग्रेस की सरकार थी तो गरीबों के घर बनाने में उसकी कोई दिल्चस्पी नहीं थी यह भाजपा सरकार है जिसने पिछले दस साल में चार करोड से ज्यादा घर गरीबों को बना कर दिये हैं चार करोड घर मंद्द प्रदेश में भी करीब करीब पचास लाग गरीबों को पी-एम आवास योजना के पक्के घर मिले हैं कि यहां रतलाम में भी गरीबों के लिए नब्बे हजार घर बनाए गए यह लाखों रुपया के घर है और इनमेंसे अधिक तर घरों की रजिस्ट्री बेहनों के नाम पर हुई है और अब हमारा मद्ध प्रदेश तो जब भी बेहन याद करो तो मामा याद आही जाता है याने यहां की हजारों महिलाएं लगपती बनी हैं उनके नाम पर पहली पार कोई संपत्ती हुई है हमारे शहरों में रहने वाले मद्धमबर के लोगों का अपने घर का सपना पूरा हो इसके लिए भी केंद्र सरकार पूरी गंबेटा से काम कर रही है जिसकी अठारा लाक उर्पे की आए है उसे गर खरिंदे पर ब्याज में छूट देने वाली योजना चला ही जा रही है और इस देश में आजादी के इतने सालों के बाद भी मद्यंबर के लिए शहरी मद्यंबर के लिए किसी सरकार ने योजना नहीं बनाई थी यह मोदी पहला प्रदान मंत्री है जिसने इसकी चिंटा इस योजना का लाब लेने वाले बार जानों जब मैं गरीबों की बात करता हूं तो इसमें भी सबसे बड़ी संख्या मेरे दल और मेरे आदिवासी परिवारों की रही है यह भाजपाई है जिसने कोरोना के संक्रकाल में भी गरीबों को मुप्तर आशन देने की योजना बढ़ाई है एक वक्त के खाने भी बूख क्या होती है कि यह गरीबी से निकला व्यक्ती ही मैसूस कर सकता है कि देश की किसी मा को किसी पीता को अपने बच्चे को भूखा ना देखना पड़े आज मोदी इसकी कारंटी बन गया है प्रदान मंत्री गरीब पल्यान अन्य वजना के तहत देश में पिछले तीन साल से गरीबों को मुप्त राशन दिया जा रहा है मुप्त राशन से जुड़ा एक और निशना है और मोदी तो गरीबी से निकला है तो उसे मालुम है और मेरा एक और निणा है मेरा और एक निश्चे है वैसे तो यह योजना एक महिने के बाद उसका समय पूरा हो रहा है असी करोड गरीबों को मुप्त राशन देने वाली योजना डिसेंबर में पूरी हो रही है लेकिन मोदी का निश्चे है आने वाले पांच साल के लिए इसको बढ़ाया जाएगा आने वाले पांच साल तक असी करोड मेरे देश वाजियों का चूला जलता रहे यह मोदी की गारंटी है अर अब यह योजना पांच साल के लिए आगे बढ़ेगी गरीबों को राशन मुप्त में मिलता रहेगा उससे जो पैसे बचेंगे जीवन की और आवश्यक्ताओं के लिए मेरा गरीब लगाएगा देश की हर गरीब को हर माता बहन को मोदी जब गारंटी देता है न तो गारंटी पूरी करने की गारंटी भी साफ अधर क्या आता है सात्यों भाजपा की डबल इंजिन सरकार की हर योजना के मूल में माता बहने और बेटियां सौचाले के भाव में गैस कनेक्शन के भाव में बिजली और पानी के भाव में सबसे अधिक परिशानी अगर किसे को होती है तो परिवार में हमारी माता और बेटियों को होती है कि उजबला योजना के कारण अधिवासी परिवारों की दलित पिछले परिवारों की करोर बेहनों के धुए से मुक्ति मिली है और आपको कुछी दिन पहले रक्षा बंदन पर एक और खुशिल कपरी मैंने भेजी थी उजबला की लाबारती बेहनों के लिए गैस सिलिंड हर गर जलब यान के तहट मद्द प्रदेश के लाखों परिवारों को नर से जल की सुविदा दी जा चुकी और वो दिन दूर नहीं जब एमपी के हर घर में पाइप से पानी की सुविदा होगी साथ क्यों डबल इंजिन सरकार का क्या फाइदा होता है इसका एक और उदाराना हमारे जंदन खाते हैं मोदी ने महिलाओं के बैंकों में खाते खुलवाए हर लाब उन बैंकों के खाते में पहुंचे इसकी व्यवस्ता की यहां मद्द प्रदेश की भाजबा सरकार ने उ पहुंचाई लाली बहन योजना और लाली लख्वी योजना की प्रसंसा आज पूरे देश में हो रही है कि गर्भवती माताओं को भी अच्छा पोशक अहार मिले इसके लिए भी प्रदान मंत्री मात्रों मंद्रा योजना चल रही है इसके तहद भी मद्द प्रदेश के लाखों बहनों को सोला सो करोड रुप्य दिये जा चुके हैं मेरे परिवार जनों माताओं बहनों के शसक्ति करण की सच्ची कोशिश भाजपात सरकार की सही पहचाम है इसलिए भाजपाने महिलाओं को दी गई अपनी एक एक गारंटी पूरी की है महिलाओं के लिए शक्ति बंदन अधिनियम लाकार महिलाओं की बर्सव पुरानी मांग पूरी की कॉंग्रेस तो ऐसी पार्टी है जो एक परिवार से बाहर देखी नहीं सकती इसलिए आदिवासियों के सच्चे सशक्तिकान के लिए भी उसने कभी काम नहीं किया आप याद कीजिए देश की पहली आदिवासी महिला राश्पती जी का कॉंग्रेस ने कितना गंगोर विरोध किया था भाज़पा के ही एक पुराने नेता को उनके खिलाब मैदान में उतार कर कॉंग्रेस ने दिखाया कि वह आदिवासी बेटी को रोकने के लिए किस हद तक जा सकती है इसलिए पुरे देश का अदिवासी समाज कॉंग्रेस से भव नाराज है कॉंग्रेस को सजा देने के मूड में है मेरे परिवार जनो आदिवासी हितों की रक्षा आदिवासी भाइबैनों का कल्यान भाजपा की सर्वोच्च प्रात्फिक्ताओं में से एक यह बाजपा है कि अधिवासी समाज की योगदान को राश्री पहचान दी है यह बाजपा सरकार है जिसने भगवान बिर्सा मुंडा के जन्मदीन 15 नवंबर को जन जाती गवरोदिवस गोशित किया है कुछ दिन पहले ही हमने रानी दुर्गावती की पांसोवी जन्म जैनती को दुमदा मिला मैं और शिवराज जी दोनों वहां जाकर के एक बहुत बड़े काम का अरंब किया आज भारत के आदोनिक तम रेल्वे स्टेशन का नाम रानिक कमलापती के नाम पर है आज जन्नायक तंट्या भूल के नाम पर मद्य प्रदेश में अनेक संस्तान है अनेक योजनाए है मेरे परिवार जनों भाजपास सरकार लोकल उत्पादों को देश-विदेश तक पहुंचाने के लिए पत्तिबद्ध है इसलिए एक जिल्ला एक उत्पाद के तहट बन डिस्टिक बन प्रोड़क के तहट रत्लामी सेव को चुना गया है यहां नमकिन क्लॉस्टर भी स्थापित किया गया है जो नए अउद्योतिक क्लॉस्टर बन रहे हैं उससे भी छोटे-छोटे उद्योगों को बल मिलेगा नए टेक्स्टाइल पार्क से भी अनेक रोजगार बनने वाले भाजपा के सासन में 21 सदी का मत्प्रदेश अब प्रक्लाम से भी कभी आठ लेन का एक्सप्रेस में होकर गुजरेगा पुरानी फीडीने सोचा भी नहीं होगा लेकिन आज यह सच्चाई बन चुका है दिलनी मुंबई एक्सप्रेस में की वज़े से एक शेत्र कोटा और सुरज्य से सहरों से भी कनेक्ट हो गया है अब य कोरिडर बनने जा रहा है इससे यहां के युवाओं के लिए रोजगार के नए अवसर बनने जा रहे हैं इसे एक महत्वपन व्यापारी केंद्र के रूपे मालवा की रत्लाम की पहचान और सब्सक्त होगी मेरे परिवार जनों देश मैसा कोई नहीं है जिसे से जिसे कॉं क्योंरे करण माफी का जुन जुन आ लेकर आती रहती है पिछली बार भी उन्होंने रही किया था लेकिन का इत्यास है कि कॉंघर की कर्ज माफी का पाइदा किसानों को नहीं कॉंघ्रियस को के चेले चपाटर कोई मिलता है जबकि बाजबा सरकार जो कहती है वो करके दिखाती है हम किसानों के हर छोटे बड़े खर्चों की जिंता कर रहे हैं पीम किसान सम्मान निदी के तहट देशपर के किसानों को दो लाख साथ हजार करोड रुपिये सीधे उनके बैंक खाते बे प्रदेश में तो डबल इंजिन सरकार के कारण किसानों को डबल फाइडा मिल रहा है कि आज अनाज हो या फिर दलहन तिलान कॉंग्रेस राज की तुलना में भाजपा सरकार कहीं जादा मात्रा में खरीद कर रही है हाली में गेहूं चना और दूसरी फचलों के में बड़ ना खड़िदने पड़े इसके लिए भी भाजपा सरकार लगातार काम कर रही है विदेशों में यूरिया की जो बोरी तीन हजार रुपया की है आज बही बोरी भारत के किसानों को तीन सो रुपिये से भी कम मिलती है इस पर भी भाजपा सरकार लाखो करोड रुपिये खर्च कर रही है मेरे परिवार जनों समाज के हर बार का हर खेत्र हर परिवार के हित्में जब ऐसे काम होता है तभी भाजपा सरकार इतना अधिक बरोसा होता है यहां रतलाम में जो कुछ मैं देख रहा हूं वह भाजप जो मैं अभी 36 गड़ के आ रहा हूं मेरे शब्द लिख लिए 36 गड़ में भाजपा सरकार बनना ताय है लेकिन भाजपा की विजय सिर्फ सीटों तक सिमित नहीं रहनी चाहिए बलकि शत्त प्रतिशत बूथों में कमल खिलना चाहिए आप इतने बड़ी संख्या में आए आपके दर्शन का मुझे लाब मिला लेकिन मेरा एक काम आये हैं तो करना पड़ेगा करोगे जो बहार टेंट के बहार लोग बहुत कड़े वो सुन्द रहे हैं मेरी बात जरा हाथ उपार करके बताईए मेरा काम करेंगे यह वाले टेंट वाले भी करेंगे यह वाले भी करेंगे मैं बढ़रुसा करूं मेरा एक काम करिया यह जो मैं कह रहा हूं न काम वो छुनावी काम नहीं है करोगे ना मैं चुनाओ के लिए नहीं कह रहा हूं मेरे लिए कह रहा हूं कि करोगे पकां एक काम करियेगा यहां से गर गर चाहिए और हर गर जाकर के कहिए कि मोदी जी रटलाम आये थे, मोदी जी ने आपको प्रणाम कहा है, इतना कह देंगे, मेरा प्रणाम पहुंचा देंगे, हर परिवार में जब मेरा प्रणाम पहुंचेगा, वो माता, वो बुजूर, वो गर के परिवार के मुख्या, जम मुझे आशिरवाद देते हैं न, तो मेरी काम करने की ताकत अने गुना बढ़ जाती है। साथ को आप इतने बड़ी ताज आज में आए। यह मोमेंट मना रहे roughly मेरे इसाथ बौलियों भारत माता की। भारत माता की। भारत माता की। भारत माता की। बहुत ऑन दन्यवाद।